नमस्कार। आज के वीडियो quiz test बहुत ही स्पेशल होने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो quiz test में आपसे पूछे जाएंगे बिल्कुल एग्जाम जैसा 25 इंपॉर्टेंट सवालों को, और आपको इस 25 सवालों में कम से कम 12 का आंसर देना होगा। तो ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, हाल ही में भारत दौरे पर आए डोनाल्ड ट्रंप किस देश के राष्ट्रपति हैं? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। सही आंसर है option number A America. Question number 2, इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? बिल्कुल एग्जाम टाइप सवाल है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी घास, हिरन और उसके बाद शेर। राइट आंसर है option number D. Question number 3, राइडर कप का संबंध किस खेल से है? राइडर कप का संबंध किस खेल से है? सही आंसर है option number C golf. Question number 4, जैन धर्म के 24वें वे अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर का जन्म कब हुआ था? फाइनली सवाल क्या है, भगवान महावीर का जन्म कब हुआ था? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 540 ईस्वी पूर्व में। क्वेश्चन नंबर 5, भारत ने हेपेटाइटिस रोग को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? भारत ने हेपेटाइटिस रोग को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 2030 तक। क्वेश्चन नंबर 6, जास्कर श्रेणी किस हिमालय का भाग है? जास्कर श्रेणी किस हिमालय का भाग है?
सही आंसर होगा option number A trans Himalaya. Question number seven, ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र की रचना किसने की? ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र की रचना किसने की? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी विश्वामित्र ने। विश्वामित्र ने। क्वेश्चन नंबर एट, कौन व्यक्ति हाल ही में पेटीएम फर्स्ट गेम्स कंपनी के ब्रांड एंबेसडर बने हैं? सही आंसर है option number C Sachin Tendulkar. Question number nine, वर्तमान में राज्यसभा के सीटों की कुल संख्या कितनी है? प्रभावी संख्या आपसे पूछे जा रहे हैं, कुल संख्या कुछ और भी हो सकता है। यहाँ प्रश्न है प्रभावी संख्या। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 245। वैसे देखा जाए तो कुल संख्या 250 है। क्वेश्चन नंबर टेन, कपास की कृषि के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी काली मिट्टी। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, जवाहरलाल नेहरू अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर है option number B Maharashtra. Question number बारह, पाक जल डमरू मध्य किन देशों के मध्य स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत और श्रीलंका। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 117 का संबंध किससे है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी वित्त विधेयक से। क्वेश्चन नंबर चौदह, पूर्ण स्वराज्य की घोषणा किस अधिवेशन में की गई थी? इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने किया था।
सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बीसवां ओलंपिक वर्ल्ड गेम्स 2019 कहाँ हुए? बीसवां ओलंपिक वर्ल्ड गेम्स 2019 कहाँ हुए? सही आंसर होगा option number A Abu Dhabi. Question number सोलह, विश्व में प्रथम कृत्रिम कृत्रिम बौद्धिकता समाचार वाचक किस देश में बनी? सवाल एक बार फिर से, विश्व में प्रथम कृत्रिम बौद्धिकता समाचार वाचक किस देश में बनी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए चाइना में। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अशोक के शिलालेख को सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में किसने पढ़ा? राइट आंसर है option number A James Prinsep ने। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया? राइट आंसर है option number A Sardar Swaran Singh समिति के सिफारिश पे जोड़े गए थे और वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, स्टेप नाइट किसका अयस्क है? ए यू या ए जी हिंट्स। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चांदी का। क्वेश्चन नंबर बीस, तजाकिस्तान की राजधानी कहाँ है? सही आंसर होगा option number C Dushanbe Dushanbe. Question number twenty one, Jammu Kashmir स्थित दाचीगाम नेशनल पार्क में किसे संरक्षण प्रदान किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हंगुल को, जिसे कश्मीरी हिरन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस, भारत की पहली बिना इंजन वाली ट्रेन 18 का नया नाम क्या है?
राइट आंसर है option number B Vande Bharat Express. Question number 23, नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित सीमा राव का संबंध किससे है? राइट आंसर है option number D commando trainer है। क्वेश्चन नंबर 24, अंगरिया भारत की प्रथम लग्जरी क्रूज शिप सर्वप्रथम किन दो शहरों के बीच चली? सवाल एक बार फिर से, अंगारिया भारत की प्रथम लग्जरी क्रूज शिप सर्वप्रथम किन दो शहरों के बीच चली? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मुंबई से गोवा। क्वेश्चन नंबर 25, इलायची भारत के किस राज्य में सबसे अधिक होती है? ये प्रश्न पिछले वीडियो के क्यू फॉर you में पूछे गए थे और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिए। आप सभी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी केरल। आपके लिए एक नया सवाल है, प्रतिवर्ष इंजीनियर्स डे कब मनाया जाता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर you और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने मित्रजनों में शेयर जरूर करिए। आप हमारे साथ रेगुलर बने रहिए। आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं। अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।